Welcome in Warsia Urdu medium class. Subscribe करिए mere Channel को और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। तो यहाँ पर नवी जमात का उर्दू का ये पाँचवा सबक का हम सबक ख्वानी करेंगे। इससे पहले मेरे कई वीडियोज़ अपलोड हैं जिसमें दसवीं का उर्दू, इंग्लिश, जोग्राफिया, तारीख़, सियासियात और नवी जमात का ये उर्दू और ज्योग्राफी का सभी सवाल जवाब अपलोड हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको इससे इस्तेफ़ादा आप कर रहे होंगे।
अस्सलाम वालेकुम। तो यहाँ पर हम नवी जमात उर्दू का, नवी जमात का ये सबक नंबर पाँच किस्मत बेग की यहाँ पर सबक ख्वानी पूरा करेंगे और जिसे सलाम बिन रज़ाक ने लिखा है। तो पहली बात में देख लेते हैं, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेज़ों के खिलाफ हिंदुस्तानियों की लड़ाई को जंग आज़ादी के नाम से याद किया जाता है। इस जंग की कमान दिल्ली के बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के हाथ में थी। जंग में हिंदुस्तानियों को शिकस्त हुई और बहादुर शाह ज़फ़र को कैद करके रंगून भेज दिया गया। इस शिकस्त के बाद शाही ख़ानदान का शीराज़ा बिखर गया। किस्मत बेग शाही ख़ानदान का एक फ़र्द है। इस सबक में उसकी ज़िंदगी के नशीब व फराज को ड्रामे की शक्ल में पेश किया गया है। ज़ैल का ड्रामा किस्मत बेग ख्वाजा हसन निज़ामी के मजमून खानसामा शहज़ादा पर मबनी है। ये एक रेडियो ड्रामा है। जान पहचान में हम देखेंगे सलाम बिन रज़ाक उर्दू के एक मुमताज़ अदीब हैं। वो 15 नवंबर 1941 को पनवेल महाराष्ट्र में पैदा हुए। वहीं उन्होंने तालीम हासिल की और रोज़गार के सिलसिले में मुंबई आकर बस गए। 35 साल तदरीसी खिदमात के बाद 1999 में वो मुलाजिमत से सबकदोश हो गए, यानी रिटायर हो गए। उर्दू दुनिया में वो एक मुनफरिद और मोतबर अफसाना निगार की हैसियत से भी पहचाने जाते हैं। उनके अफसानों के चार मजमुए शाये हो चुके हैं। चार मजमुए शाये हो चुके हैं। पहला है नंगी दोपहर का सिपाही मुअब्बर, दूसरा है मुअब्बर, तीसरा है शिकस्ता बुतों के दरमियान और चौथा है ज़िंदगी अफसाना नहीं। इनमें शिकस्ता बुतों के दरमियान पर 2004 में उन्हें साहित्य अकादमी के इनाम से सरफराज किया गया। उन्होंने कई मराठी और हिंदी किताबों का उर्दू में तर्जुमा किया है। वो साहित्य अकादमी के तर्जुमा अवार्ड से भी नवाजे जा चुके हैं। उन्हें ड्रामा निगारी और बच्चों के अदब में से भी दिलचस्पी है। आगे देखते हैं यहाँ पे ड्रामा वो फन है जिसमें एक प्लॉट, एक किस्सा होता है जो किरदारों के मुकालमे और अदाकारी के ज़रिए हाज़रीन की रूबरू अमली तौर पर पेश किया जाता है। ड्रामे ने अब काफ़ी तरक्की कर ली है, यानी स्टेज ड्रामे के अलावा नुक्कड़ ड्रामे, रेडियो ड्रामे, टेलीविज़न के ड्रामे के भी एक मुस्तहकिम रिवायत बन चुके हैं। ड्रामे की ये रिवायत सैकड़ों साल पुरानी है, मगर रेडियो ड्रामे की उम्र एक सदी से ज़्यादा नहीं। फ़न, तकनीक और पेशकश के लिहाज से रेडियो ड्रामा स्टेज ड्रामे से मुख्तलिफ़ होता है। अलबत्ता स्टेज ड्रामे की तरह रेडियो ड्रामे में भी कहानी, प्लॉट और किरदार, मुकालमे यानी डायलॉग वगैरह और एक्टर्स वगैरह का अमल दखल होता है। रेडियो ड्रामे में मुकालमों की ख़ास अहमियत है। किरदारों की तामीर, मनाजर की अक्कासी, किरदारों की हरकत व सकनात सभी कुछ मुकालमों के ज़रिए पेश किया जाता है। इसके मुकालमों के उतार चढ़ाव के ज़रिए सामाईन के जहन व दिल पर ऐसी ख़याली तस्वीरें उभारी जाती हैं जो आम तस्वीरों से कहीं ज़्यादा पुरअसर होती हैं। रेडियो ड्रामे में मौसीकी की भी बड़ी अहमियत है। साज़ व आवाज़ के ज़रिए मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का समा, कैफ़ियत का यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसके मुकालमों के उतार चढ़ाव के ज़रिए सामाईन के जहन में दिल ऐसी ख़याली तस्वीर उभारी जाती है जो आम तस्वीरों से कहीं ज़्यादा पुरअसर होती है। रेडियो ड्रामे में मौसीकी की भी बड़ी अहमियत है। साज़ों और आवाज़ों के ज़रिए मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का समा बांधते हैं। मसलन झरनों की आवाज़, चिड़ियों की चहचहाट, तूफ़ान और सैलाब की हौलनाकी, बिजली की कड़क, दरिया की रवानी, बंदूकों और तोपों की गरज, यहाँ तक कि खामोशी और सन्नाटे को भी आवाज़ों के उतार चढ़ाव और सदाए बाज गश्त के ज़रिए सामय तक पहुँचाने की कोशिश की जाती है। रेडियो ड्रामे में फीड आउट और फीड इन के ज़रिए मंज़र बदलते हैं। जब कोई मंज़र ख़त्म होता है तो फीड आउट के ज़रिए आवाज़ें डूबने लगती हैं और फीड इन के ज़रिए नया मंज़र शुरू होता है। फीड आउट और फीड इन के लिए मौसीकी का ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। रेडियो ड्रामे का दौरानिया पंद्रह मिनट से लेकर एक घंटे तक का हो सकता है। अब यहाँ पर देखिए किरदार हम देखेंगे। किस्मत बेग तैमूर शाह, फरीद खान शाही मुलाजिम है। तैमूर शाह जो है खानसामा शहजादा है। अफसर कौन है? तो अंग्रेज़ फौज का हिंदुस्तानी सिपाही है। महाराजा कौन है? तो महमूदाबाद के राजा। बेगम जीनत महल बहादुर शाह जफर की बीवी। तो इतने यहाँ पर किरदार हैं जो इनमें आवाज़ का अपना कारीगरी देंगे। तो इसमें देखेंगे हम यहाँ पर सबसे पहले देखिए हल्की हल्की आवाज, मौसीकी की आवाज़, धीरे धीरे मौसीकी की आवाज़ फीड आउट होती है और फीड आउट यानी मौसीकी अब फीड इन।
किस्मत बेग, आदाब अर्ज़ है महाराज। महाराजा, आओ आओ किस्मत बेग, कहाँ चले गए थे? किस्मत बेग, हुजूर मेरी ड्यूटी ख़त्म हो गई थी, हम लोग छः छः घंटे की ड्यूटी करते हैं। मेरे लायक कोई काम हो तो हुक्म दीजिए, आपकी खिदमत में मेरे लिए बास इज़्ज़त होगी। महाराजा, खिदमत के लिए तो यहाँ के दूसरे वेटर और हमारे नौकर काफ़ी हैं, हम तो तुमसे कुछ बातें करना चाहते हैं। किस्मत बेग, हुजूर ये तो आपकी ज़र्रा नवाजी है, वरना मैं क्या और मेरी बातें क्या। महाराजा, नहीं किस्मत बेग, तुम आम वेटरों जैसे नहीं हो, तुम्हारे तौर तरीके, तुम्हारा अंदाज़े गुफ्तगू, तुम्हारी सलीका मंदी बताती है कि तुम दूसरों से मुख्तलिफ हो। हमें अपने बारे में बताओ, तुम कौन हो, कहाँ के रहने वाले हो, ऐसे पेशे में क्यों आकर आए? किस्मत बेग आह भरकर, हुजूर आपका हुक्म सर आंखों पर। वैसे एक अरसा हुआ मैंने ये भुला दिया कि मैं कौन हूँ और नहीं चाहता कि राख में दबी चिंगारियों को कोई कुरेदे। महाराजा, ये कहकर तो तुमने मे, मेरी तजस ये कहकर तो तुमने हमारी तजस्सुस की आग को और भड़का दिया है। किस्मत बेग, हम तुम्हारी रुदात ज़रूर सुनना चाहेंगे। किस्मत बेग फिर आह भरकर, आपके हुक्म से मुंह मोड़ना गुस्ताखी के मुतरादिफ होगा। आपका इसरार है तो सुनिए। मैं एक आदमी हूँ, नस्ल के लिहाज से तैमूरी मुग़ल हूँ, पेशे के लिहाज से यहाँ ताजमहल होटल का खानसामा हूँ और उम्र के लिहाज से बुढ़ा हूँ। तबीयत के एतबार से भी कभी बच्चा होता हूँ, कभी जवान। शब व रोज़ मेरी कोशिश यही रहती है कि एक अच्छे इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारूँ। झूठ नहीं बोलता, चोरी नहीं करता, जुल्म और बेरहमी से बचता हूँ, खिदमत खल्क को अपना मकसद ज़िंदगी मानता हूँ। अगरचे फ़कीर हूँ लेकिन दिल के तख्त पर शहंशाह हूँ। महाराजा, हम पहले ही समझ गए थे कि तुम में कोई ख़ास बात है, तुम मामूली हैसियत के आदमी नहीं हो सकते, मगर ये जानकर मज़ीद हैरत हुई कि तुम तैमूरी ख़ानदान से हो। किस्मत बेग जोश से, तैमूरी ख़ानदान तो कब का मिट चुका है। ये सवाल फिजूल है कि मैं किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं इस सवाल की कश्मकश में पड़ना और दिल के लिए आरी समझता हूँ जो मेरे दिल को चीर देती है। महाराजा, किस्मत बेग, हमें तुम्हारे बेपनाह गम का पूरा एहसास है। अगर वाकई इस सवाल से तुम्हें दुख हुआ है तो जाने दो, हम अपना सवाल वापस लेते हैं। हम आगे इस सबक को कंटिन्यू करेंगे। चलिए पहले हम यहाँ पे ये मुद्दा देख लें कि आदम की औलाद को आदमी कहते हैं। हर शख्स आदमी कहलाता है जिसमें फितरी खामियां और खूबियां होती हैं। जब उसमें अच्छे अखलाक पैदा होते हैं और वो मुहज़्ज़ब हो जाता है तो वो इंसान कहलाता है। सबक में किस्मत बेग कहता है कि मैं एक आदमी हूँ। वो आगे कहता है कि शब व रोज़ मेरी कोशिश रहती है कि एक अच्छे इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारूं। जब आदमी एक अच्छा इंसान बन जाता है तो उसका मर्तबा फरिश्तों से बुलंद हो जाता है। इस बात को मौलाना हाली ने अपने शेर में यूं कहा है, फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज़्यादा।
तो चलिए हम कंटिन्यू करते हैं। किस्मत बेग, नहीं हुजूर, मुझे माफ़ फरमाइए, मैं ज़रा जोश में आ गया था। इंसान को अपनी मौजूदा हैसियत देखना चाहिए। आज चूँकि मैं एक खानसामा हूँ, इसलिए इरशाद की तामील करता हूँ। मैं उन लोगों में से नहीं जो पदम सुल्तान बोध कहकर अपने माजी पर फ़ख्र करे या अफसोस करे, और मैं उन लोगों में से भी नहीं जो मुस्तकबिल के इंतज़ार में हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं। हुजूर, मैं माजी का मालिक हूँ, हाल का मालिक हूँ और मुस्तकबिल का भी मालिक हूँ। महाराजा, किस्मत बेग, हम तुम्हारी दास्तां तफसील से सुनना चाहते हैं। किस्मत बेग, हुजूर, मैं बहादुर शाह ज़फ़र का बेटा हूँ। महाराजा, क्या कहा? बहादुर शाह ज़फ़र के बेटे? यानी कि आखिरी मुगल शहंशाह बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के बेटे? किस्मत बेग, जी हाँ हुजूर, मैं मुगलिया सल्तनत के आखिरी चश्म चिराग बहादुर शाह ज़फ़र की औलाद हूँ। महाराजा, यानी कि तुम मुगल शहजादे हो? किस्मत बेग, शहजादा नहीं, आहजादा हूँ। दुनिया की मुसीबतों के सब सब ज़दे मैंने उठाई हैं। मेरा असली नाम तैमूर शाह है। मेरी माँ का नाम बेगम जीनत महल था, मगर बादशाह किसी वजह से मेरी माँ से खफा थे और मैं अपनी माँ के साथ महल खास से दूर एक हवेली में रहता था। बादशाह की तरफ से नौकर चाकर, घोड़ा, बग्घी का पूरा इंतज़ाम था, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। जब अठारह सौ सत्तावन का इनकलाब हुआ तो मेरी उम्र दस ग्यारह साल रही होगी। बादशाह ने घबराहट में खुद को महल के बेगमात का इंतज़ाम बहुत अधूरा किया था। उस वक्त उन्हें शायद मेरा और मेरी माँ का ख्याल तक ना आया होगा। मारे दहशत के सारे नौकर चाकर भाग चुके थे, सिर्फ फरीद खान रह गया था जिसने मुझे गोदी में खिलाया था। वो महल की तरफ गया था कि कुछ बादशाह की खैर खबर भी मालूम करे। तोपों की गर्ज और बंदूकों की धाएं धाएं सुनते ही देरी नहीं सुनते देर देर नहीं थी कि मेरी माँ मुझे कलेजे से लगाए बैठी कांप रही थी कि इतने में फरीद खान वापस आ गया। मौसीकी फीड आउट, तोपों की गर्ज और गोलियों की हल्की हल्की आवाज़, फीड इन। अब यहाँ पे देखिए, फरीद खान घबराए लहजे में, बेगम हुजूर, महल खास बिल्कुल खाली पड़ा है। पता चला है कि आली जां और सारी बेगमात हुमायूं के मकबरे में पनाहगज़ी हैं। शहजादा मिर्ज़ा मुगल और शहजादा मिर्ज़ा खिजर सुल्तान मुट्ठी भर जां निसारों के साथ कश्मीरी दरवाजे पर अंग्रेज़ों से लड़ रहे हैं, मगर कोई दम में उनके कदम भी उखड़ने को हैं। बेगम जीनत महल, या अल्लाह, अब हम क्या करेंगे? इस मासूम को लेकर कहाँ जाएं? तैमूर शाह, अम्मी हुजूर, आप हमारे लिए फिक्रमंद ना हो, बस हमें एक छोटी सी तलवार दे दीजिए। उस्ताद जी अरशद बेग ने हमें भी तलवार की बहुत सी गुर बताए हैं। बेगम जीनत महल, मैं सदके जाऊं, अभी तुम बहुत छोटे हो, अंग्रेज बहुत जालिम है। फरीद खान, हम तैमूर को लेकर हुमायूं मकबरे की तरफ जा रहे हैं, हमारी तरफ से तुम्हें इजाज़त है, जहां जाना चाहते हो जा सकते हो, हमारे लिए तुम क्यों बिला वजह आफत में पड़ो।
फरीद खान, बेगम हुजूर, बंदा उन नमक हरामों में से नहीं है जो महज तुलू होते ही सूरज की पूजा करते हैं और आप जहाँ जाएँगी बंदा साये की तरह आपके साथ आएगा। आपको छोटे सरकार की कसम, मुझे अपने कदमों से जुदा ना कीजिए। अगर आपकी हिफाजत के लिए बंदे को जान से भी हाथ धोना पड़े तो दरीग नहीं करेगा। बेगम जीनत महल, फरीद खां, हमें तुम्हारी वफादारी पर फ़ख्र है। हमारा ख्याल है कि आली जहाँ बड़ी अफरा तफरी में महल से रुखसत हुए हैं। हमें भी मकबरे हुमायूं की तरफ चलना चाहिए। फरीद खान, बेगम हुजूर, इस वक्त मकबरे हुमायूं का रुख करना मौत को दावत देने के बराबर है। सारे रास्ते अंग्रेज़ों ने घेर लिए हैं। मेरी मानिए तो आप कदम शरीफ की तरफ चलिए। मैं देखता हूँ, देखता आया हूँ वहाँ अंग्रेज़ों का पहरा नहीं है। बेगम जीनत महल, मगर फरीद खां, हम आली जहाँ को अंग्रेज़ों के नरके में छोड़कर क्यों कर जा सकते हैं? फरीद खां, मशीयत एज़दी बेगम हुजूर, जिंदगी बाकी रही तो आली जहाँ के दीदार भी हो जाएँगे। बेगम जीनत महल आह भर कर, ठीक है फरीद खां, हम मौत से नहीं डरते, बस मरने से पहले सिर्फ एक बार आली जहाँ के कदमों में सर रख कर उनसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। खैर चलिए, चलने की तैयारी करो। गोलियों की आवाज़ें। फरीद खान, बेगम हुजूर जल्दी कीजिए, अंग्रेज बड़ा बढ़ा चला आ रहा है। बेगम जीनत महल, चलो बेटा तैमूर। गोलियाँ चलने की आवाज़ें, लोगों की चीख पुकार, फीड आउट, फीड इन। दूर से अब भी रह रहकर गोलियाँ चलने की आवाज़ें आ रही हैं। फरीद खान, बेगम हुजूर, ये जगह मुनासिब है, आप और छोटे सरकार इस हुजरे में आराम कीजिए, मैं दालान में निगरानी करूँगा। तैमूर, अम्मी हुजूर, हम आली जहाँ के पास कब जाएँगे? बेगम जीनत महल, रास्ते में दुश्मनों का पहरा है बेटे, ज़रा ये गोलियों की धाएँ धाएँ थम जाए तो वहीं चलते चलते हैं, चले चलते हैं, अब तुम सो जाओ। Feed out, feed in. Farid Khan घबराए हुए लहजे में, बेगम हुजूर, बेगम हुजूर। बेगम जीनत महल, क्या है फरीद खान? फरीद खान, बेगम हुजूर, गजब हो गया, सिपाहियों ने कदम शरीफ को चारों तरफ से घेर लिया है, वो आपकी गिरफ्तारी के दर पे हैं, सिपाहियों का अफसर आपसे मिलना चाहता है। बेगम जीनत महल, हम किसी अंग्रेज अफसर से क्या बात करें, तुम उन्हें सूरत हाल से आगाह कर दो। फरीद खान, अफसर अंग्रेज नहीं हिंदुस्तानी है, कहता है वो दरवाजे के बाहर से दो चार सवालात पूछना चाहता है। बेगम जीनत महल सरदाह भरकर, ठीक है आने दो। मौसीकी। अफसर आदाब बजा लाता है। बेगम हुजूर, इस जहमत के लिए मैं आपसे माफ़ी का ख्वाहिशगार हूँ। बेगम जीनत महल, माफ़ी? एक शिकस्त खुर्दा बादशाह की बेगम जो मजबूरी और बेकसी के मुंह बोलती तस्वीर हो, उसे किसी को माफ़ करने का भी इख्तियार कहाँ होता है? अफसर, ऐसा ना कहिए बेगम हुजूर, अंग्रेज भले ही आपसे जो चाहे सुलूक करें, मगर एक हिंदुस्तानी होने के नाते आपका एहतराम करना मेरा फ़र्ज़ है। बेगम जीनत महल, फ़र्ज़? हमारे एहतराम से पहले एक हिंदुस्तानी होने के नाते तुम पर कुछ और फ़राइज़ भी आयद होते हैं। सिपाही ज़ादे अफसर, मैं आपका मतलब नहीं समझा बेगम हुजूर। बेगम जीनत महल, क्या अपने बादशाह का एहतराम करना और जंग में अपने मुल्क, अपने बादशाह की खातिर सीना सुपुर होना एक सिपाही ज़ादे का फ़र्ज़ नहीं है? अफसर, बेगम हुजूर, हम अंग्रेज़ों की तनख्वाहदार मुलाजिम हैं। जंग में उनके हुक्म की तामील करना ही हमारा पहला फ़र्ज़ है। बेगम जीनत महल, तुम क्या समझते हो? अंग्रेज़ ने चंद सिक्कों के औज़ तुम सबके ज़मीर भी खरीद लिए हैं। तुम भूल रहे हो कि तुम अंग्रेज़ों की सिपाही होने से पहले एक हिंदुस्तानी हो। अफसर, बेशक हम हैं। बेगम जीनत महल, नहीं, तुम लोग हिंदुस्तानी नहीं हो सकते। सिपाही ज़ादे, तुम अगर हिंदुस्तानी होते तो संगीनों से अपने भाइयों की सीने छलनी न करते, बहनों का सुहाग ना उजाड़ते, माओ की गोदें ना उजाड़ते। तुम हिंदुस्तानी नहीं हो, तुम सिर्फ़ अंग्रेज़ों के नमक ख्वार हो, उनके गुलाम बन हो, बस। अफसर, बेगम हुजूर, ये बहस का वक्त नहीं है, फिर भी एक बात अर्ज़ कर दूँ, हम अपने वतन से, अपने वतन के भाइयों से वफादारी निभाने के तैयार थे, मगर हम किसके साथ वफादारी निभाते, किसके परचम तले हम यकजा होते, कौन हमारा रहबर होता, कौन हमें इनकलाब की राह दिखाता? कोई नहीं, कोई क़यादत पायदार नहीं थी। सुबह जो परचम लहराता, शाम को सिरंगू हो जाता था। किसका साथ देते? बेगम जीनत महल, सब कहने की बातें हैं। जिनको लड़ना था उन्होंने लड़कर अपनी जाने अजीज वतन पर कुर्बान कर दी। अफसर, हम अंधी लड़ाई लड़ना नहीं चाहते। बेगम जीनत महल, सच है, तुम लोग अंधी लड़ाई लड़ना नहीं चाहते थे। जिनका जज्बा सर्द और ज़मीर बेहिस हो जाता है वो किसी भी किस्म की लड़ाई नहीं लड़ सकते। खैर बताओ, हमें कहाँ चलना है? अफसर, विल्सन साहब का हुक्म है कि शाही खानदान के हर फर्द को इज्जत व एहतराम के साथ कैंप में पहुंचा दिया जाए। बेगम जीनत महल, कैंप में? अफसर, जी हाँ, जामा मस्जिद के पास एक कैंप लगा दिया गया है। शाही खानदान के बहुत से अफराद को उन्हें खेमों में रखा गया है। बेगम जीनत महल, अगर बता सकते हो तो बताओ कि आली जहाँ को कहाँ रखा गया है। अफसर, उसका इल्म सिवाय विल्सन साहब के किसी और को नहीं है। बेगम जीनत महल, खैर चलो फरीद खान, चलने की तैयारी करो। तैमूर बेटे चलो, नहीं हम हमारी उंगली मत पकड़ो, आइंदा जिंदगी का सफ़र तुम्हें अकेले ही तय करना है। खबरदार, घबराना मत, तैमूरी शहजादे हर हाल में साबित कदम रहते हैं। मौसीकी, फीड आउट फीड इन। बेगम जीनत महल, फरीद खान, इस तंग कब्रनुमा खेमे में हमें कब तक रहना होगा? फरीद खान, बस कल तक। कल शाम को हमें चांदनी महल भिजवा दिया जाएगा। बहुत से शहजादों और बेगमात के साथ हमें भी चांदनी महल में ही एक छोटा सा दो कमरों का मकान दिया गया है। और बेगम जीनत महल, और क्या फरीद खान? फरीद खान रोते हुए, और दस रुपए माहवार गुजरा गुजारे के मुकर्रर कर दिए गए हैं। बेगम जीनत महल, दस रुपए?
फरीद खान, जी हाँ, सिर्फ दस रुपए। बेगम जीनत महल, आह भरकर, मत रो फरीद खान, इंसान को हर हाल में खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह जानता है हमें अपनी रत्ती भर फिक्र नहीं, अगर फिक्र है तो बस तैमूर शाह के है कि हमारे बाद शहजादे का क्या होगा, अभी उसकी उम्र ही क्या है, अल्लाह उसे अपनी अमान में रखे। चांदनी महल चलने की तैयारी करो, जब कश्ती के बादबान टूट जाएं तो उसे हवाओं का रुख पर छोड़ देना ही बेहतर होता है। मौसीकी, फीड आउट फीड इन। महाराजा ठंडी सांस खींचकर, तुम्हारी दास्तान सुनकर दुनिया की बेसुबाती का नक्शा आंखों में घूम जाता है। किस्मत बेग, अच्छा ये बताओ, तुम्हारा असली नाम तो तैमूर शाह था, फिर किस्मत बेग नाम किसने रखा? किस्मत बेग, मेरी किस्मत ने। उसके अलावा क्या अर्ज करूं? मैं जब दिल्ली से मुंबई आया, हर शख्स को मैंने अपना नाम किस्मत बेग बताया। महाराजा, तुमने इस खानसामा के काम के अलावा कुछ और काम नहीं किया, नहीं सीखा? तुम्हारी बातों से तो लगता है कि तुम काफी पढ़े लिखे हो। किस्मत बेग, नहीं हुजूर, मैं कभी मकतब नहीं जा सका। दरअसल दिल्ली में चांदनी महल के करीब एक खानकाह थी, मैं वहां अक्सर जाया करता था। खानकाह में एक दरवेश रहा करते थे, उनकी बातें सुनता रहता था, उनका मुझ पर असर होता था। ये जो मुंह खोलने की जुर्रत कर लेता हूँ, उन्हीं दरवेश की सोहबत का फैज़ है। महाराजा, चलो हम तुम्हें अपनी रियासत में ले चलते हैं, जो तनख्वाह यहाँ मिलती है उससे दुगनी तनख्वाहें देंगे और तुम्हारी बातें सुना करेंगे, कोई काम नहीं लेंगे। किस्मत बेग, हुजूर ये ऐन बंदा नवाजी है, लेकिन जिसने इस दुनिया के इनकलाब को समझ लिया वह कहता है कि एक दरवाजे को पकड़ और मजबूत पकड़, दर बदर भटकना फिर ना फिर। इस होटल में मेरी इज्जत भी है और मिजाजदारी भी है। साहब लोग भी मेरी बदमिजाजी बद मिजाजियों को बर्दाश्त कर लेते हैं। ज़रूरत के मुवाफिक हर चीज़ मौजूद है। आप ही फरमाइए, मैं आपके साथ आकर क्या करूं? और इस उम्र में एक जगह छोड़कर जहां कोई तकलीफ नहीं है, आपके यहाँ क्यों आऊं? महाराजा, खूब किस्मत बेग, हम तुम्हारे जवाब से बेहद खुश हुए। ये लो हमारी तरफ से ये इनाम रखो। किस्मत बेग, ये क्या है हुजूर? महाराजा, ये एक हजार रुपए का चेक है, इसको अपने खर्च में लाना। आइंदा भी हर साल होटल के मैनेजर को मार्फत हजार रुपए तुमको मिल जाया करेंगे। किस्मत बेग भर्राई आवाज में, इस नवाजिश के लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ हुजूर। आहिस्ता आहिस्ता, शुक्रगुजार हूँ, बहुत शुक्रगुजार हूँ। धीरे धीरे गीत की आवाज उभरती है। गीत, ना किसी की आंख का नूर हूँ, ना किसी के दिल का करार हूँ, जो किसी के काम ना आ सके मैं वो एक मस्त गुबार हूँ। Feed out.
तो यहाँ पर हमारा सबक ख़त्म होता है बच्चों। तो यहाँ पे मानी व इशारात को भी देख लेते हैं। खानसामा, बावर्ची, नागवार खातिर, बुरा लगना, पदम पदरम सुल्तान बोध, मेरे वालिद बादशाह थे, अपने बेजा बड़ाई के वक्त बोला जाने वाला फ़िक्रा। अब कदम शरीफ, दिल्ली में एक ज़ियारत गाह है। मशीयत ईजी, अल्लाह की मर्ज़ी, सीना सुपुर्द होना, सीने को ढाल बनाना और मुराद डटे रहना, बेसुबाती, आर्जीपन, तजस्सुस की आग, कुछ मालूम करने के लिए किसी को उकसाना। ज़दें, ज़द की जमा तकलीफ़ें, कोई दम में, फ़ौरन किसी भी वक्त, कदम उखड़ना, हार कर भाग जाना, उस्ताजी, मेरे उस्ताद, दरीग ना करना, परवाह ना करना, ना हिचकना, सिरंगू हो जाना, सर झुका देना, की मारुफत, की तौसत से के ज़रिए। तो बच्चों, अब हमारा ये पार्ट वन ख़त्म होता है, तो हम मिलेंगे पार्ट टू में। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आ गया होगा।
लेसन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए mere Channel को, लाइक करिए और अपने उर्दू मीडियम के दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए, ताकि आप ही की तरह उन्हें भी ऑनलाइन काम करने में घर बैठे आसानी से कामयाबी मिले। और कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।